हेलो स्टूडेंट्स, I hope आपने मेरा वीडियो जो पिछला मैंने डाला था वो देखा होगा, जिसमें मैंने आपको Active passive के बहुत बेसिक से रूल्स बताए हैं। तो एक बार हम देख लेते हैं वो बेसिक से रूल्स, लेकिन before that like and subscribe my channel, ठीक है। शेयर भी कीजिए अगर आपको लगता है अच्छा लगता है, एंड डेफिनेटली मुझसे पूछिए कि आपको जो भी आपकी क्वेरीज हो उनको पूछिए, ठीक है। So let's continue the class. हमने जो पहली क्लास में पढ़ा था वो इनके रूल्स थे, ठीक है। Present, past, present and future के जो इंडेफिनिट टेंस हैं उनको, उनको चेंज करने के तरीके मैंने बताए थे, जिसमें कि third form of the verb use करते हैं, इज एम आर यूज़ करते हैं। इवन अगर डू वाले सेंटेंसेस हैं, डज वाले सेंटेंसेस हैं, वो भी डू डज उनमें नहीं आता है, बल्कि क्या आता है, वॉज इज एम आर से यूज़ किए जाते हैं। ऐसे ही जो ये वॉज वर वाले सेंटेंसेस हैं, अगर इनमें डिड होता है तो डिड नहीं यूज़ होता है, फिर क्वेश्चन में वॉज यूज़ होता है, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखिएगा कि passive voice में डिड और डू नहीं यूज़ होते हैं, डिड डू डज नहीं यूज़ होते हैं। यही एक डिफरेंस है जिसमें आपको क्वेश्चन वाले मार्क वाले सेंटेंस में ध्यान देना होगा। बाकी ये सिंपल फ्यूचर वैसे ही यूज़ किया जाता है, बस शैल और विल के साथ में बी लग जाता है and third form of the verb. एक चीज़ हमेशा आप याद रखिएगा कि पैस-, जो ये passive voice बनते हैं इनमें हमेशा थर्ड फॉर्म लगी होती है, एक बात। दूसरी बात, was were is am are लगा होता है, या के साथ में इज़ एम आर के साथ में इज़ एम आर के साथ में third form of the verb लगती है, जिससे कि आपको पता चलता है ये passive voice है, ठीक है। बाय कभी-कभी नहीं भी लगता है, ये चीज़ याद रखिएगा, ठीक है। तो ये रूल्स मैंने आप लोगों के साथ में शेयर किए थे। दूसरा था कॉन्टिन्यूअस का। कॉन्टिन्यूअस में बीइंग लग जाता है, जो मैंने आपको बताया था बीइंग लग जाता है, ठीक है। देखा ये वाला नहीं बनता है। तीसरा अगर आपने नहीं देखा तो आप देख लीजिएगा। तीसरा होते हैं परफेक्ट। परफेक्ट के बाद में तीनों में बीन लग जाता है, देखिए ये हैव बीन लगा है, ठीक है। And third form the verb is very important. अब हम आगे करते हैं कंटिन्यू। सो और मैंने कुछ रूल्स बताए थे कि जो सब्जेक्ट, जब हम सब्जेक्ट होता है तो वो आई होता है, लेकिन जब वो आई यहाँ से मैंने बताया ना passive voice का जो रूल होता है पहला कि सब्जेक्ट डूअर जो है वो ऑब्जेक्ट बन जाता है और ऑब्जेक्ट जो है वो सब्जेक्ट बन जाता है। सो आई जो है वो माई में चेंज होता है, वी अस में चेंज हो जाता है, यू यू में ही रहता है, ही हिम में रह होता है। तो ये चेंजेस भी आप बहुत ध्यान से देख लीजिएगा जो passive voice बनाते टाइम हम करते हैं। अब हम शुरू करते हैं प्रॉपर अपनी क्लास, ठीक है। सो रिवीजन में सबसे पहले थोड़ा सा एक रिवीजन करा दूँ मैं आपको पहले के कुछ सेंटेंसेस का, कि ये जो सेंटेंस है are the sum not solve by him, अब यहाँ पर पहले आर लगा हुआ है। पहले तो मुझे ये बताओ कि ये Active है या passive है, ये है क्या। तो मैंने बताया कि passive पहचानने का एक बहुत अच्छा तरीका क्या होता है, उसका बहुत एक अच्छा तरीका होता है कि आप देखिए कि आपको आर के साथ में Third form of the verb दिख रही है, तो बस मतलब सीधे सीधे ये कि ये passive voice है। आर के साथ में टेंस में कोई भी आप टेंस में देखोगे third form of the verb नहीं मिलेगी, लेकिन यहाँ पर है, यहाँ पर बाई भी लगा हुआ है। लेकिन मेन चीज़ आप ये देखिएगा, बाई भी लगा हुआ है, इसका मतलब ये क्या है, ये passive voice है। लेकिन हम Active बनाएंगे जब इस सेंटेंस का तो क्या यूज़ करेंगे हम, आर की जगह पे हम यूज़ करेंगे डू, है ना, Active में। ध्यान से सुनना, Active में, ये passive है, ठीक है, मैंने कंफ्यूज कर दिया आप लोग को, ये passive है। आप जब Active बनाएंगे तो डू लगाएंगे यहाँ पर, ठीक है। Do him का क्या हो जाएगा, ही। तो आपको दोनों तरीके से सीखना है, सिर्फ Active से passive नहीं, passive से भी Active बनाना कैसे करते हैं। तो यहाँ पर क्वेश्चन मार्क है, तो इसका मतलब जब हम आप Active में चेंज करेंगे तो उसमें भी आप डू करेंगे और डू पहले आएगा। अब बाई हिम जो डूअर है वो आगे आ, सबसे पहले आ जाएगा do ही। अब इसके बाद में क्या आएगा, do ही, फिर क्या आएगा, not solve, ठीक है। तो इस तरीके से the sums, इसके बाद आ जाएगा सम्स, the sums, ठीक है। Do he not, sorry do नहीं आएगा यहाँ पर, डज आएगा, ही के अकॉर्डिंग आएगा, सॉरी ही के अकॉर्डिंग आएगा। So does he not solve the sums, ठीक है। ये आएगा, सॉल्व्ड नहीं आएगा, ईडी नहीं लगेगा, third form of the verb नहीं लगेगा, तो ये डज से शुरू होगा। तो ये चीज़ आप याद रखिएगा। Second, you have learn the poems, तो I think आप ये पहचान गए होंगे, हैव लगा हुआ है, कौन सा टेंस है ये, परफेक्ट, कौन सा प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है। अब इसमें हैव के साथ में क्या आ जाता है, बीन आ जाता है। तो आप पहला मेरा वीडियो देखिए और ये मुझे करके मुझे आंसर दीजिए। और ये passive voice है, Active voice मुझे बताइए। तो ये काम आपके लिए मैंने दिए हुए हैं। अब ये वाले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, क्योंकि मैंने पिछले वीडियो में आपको क्वेश्चंस को कैसे passive voice में चेंज करना है नहीं बताया था। तो ये हम कैसे करेंगे, यहाँ पर भी सेम वही रूल लगेगा कि why had Ram, why had आ जाएगा आगे, यहाँ पर आ जाएगा why had Ram, फिर बीन आ जाएगा। हैड के साथ में क्या लगता है, बीन, तो यहाँ आ जाएगा why had Ram been sold this flat. तो अब यहाँ पर चेंज क्या होगा, why had this flat, this flat आगे आ जाएगा, why had this flat, this flat been sold by Ram, ठीक है। तो ये passive voice ऐसे बन जाएगा। तो ये याद रखिएगा, हैड आगे आ जाएगा, फिर ये चेंज होगा, इस जगह पे आ जाएगा और ये यहाँ पे आ जाएगा, जैसे मैंने बताया हुआ था। कुछ और रूल्स की बात कर लेते हैं। डिड वाले सेंटेंसेस जो मैंने पिछले वाले वीडियो में नहीं बताए थे वो आप देखिए। यहाँ पर डिड को हमने किस में चेंज किया, वॉज में चेंज किया। देखो अकॉर्डिंग टू नए सब्जेक्ट, जैसे मैं लास्ट वीडियो में डू बोल रही थी और सडन मुझे याद आया कि ये मैं डू के साथ ही लगा रही हूँ, तो ये गड़बड़ हो गया था, है ना। तो हमें इसके अकॉर्डिंग हमें यहाँ पर वर्ब रखनी है। वर्ब हमेशा नाउन प्रोनाउन जो भी आगे आएगा उसके अकॉर्डिंग रखनी है। तो the film, the film के अकॉर्डिंग क्या आएगा, अब हमने यहाँ पर टेंस पहचाना, ये क्या है, पास्ट है।
ठीक है। पास्ट टेंस के अकॉर्डिंग क्या लग जाएगा, यहाँ पर वॉज लग जाएगा, वॉज या वर। अब हमने सब्जेक्ट देखा द फिल्म आ रहा है, क्योंकि अब ये हो जाएगा हमारा सब्जेक्ट नया, द फिल्म आगे आएगा तो उसके अकॉर्डिंग वॉज आ जाएगा, ठीक है। वॉज द फिल्म, तो was the film like, third form लग जाएगा, लाइक्ड बाय यू, ऐसे बनेगा। एक और सेंटेंस मैंने डिड वाला यूज़ किया क्योंकि इसमें बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं बच्चे, डिड को डिड ही लगा लेते हैं, वहीं गड़बड़ हो जाता है। सो डिड नहीं होगा, why was the truth, why was the truth, ये जो द ट्रुथ है वो आगे आ जाएगा, the truth not spoken by you. ध्यान से देखिएगा, डू एंड इज, ठीक है। वाई डू की जगह हमने प्रेजेंट टेंस है तो इज लगा दिया अकॉर्डिंग टू हमारे नए सब्जेक्ट के, stolen by you. I hope इतना समझ आ रहा होगा आपको। अगर कोई डाउट है तो यू कैन मैसेज मी। अब कुछ और सेंटेंसेस मैंने यहाँ पर दिए हैं, तो इनको आप मुझे कमेंट बॉक्स में, इनमें से जो जो सेंटेंसेस हैं आप ज़्यादा से ज़्यादा मुझे लिख करके भेजिए, ठीक है। कर लेते हैं, वेरी गुड, नहीं दिस इज़ योर होमवर्क, ये आपका क्या है, होमवर्क है। आप अपनी कॉपी में करके प्रैक्टिस कीजिए, कोई डाउट है तो मुझसे पूछिए। नेक्स्ट हम स्टार्ट करते हैं। अब हमने, मैंने पिछले वीडियो में बेसिक रूल्स बताए थे, अब मैं जो बताने वाली हूँ वो कुछ ऐसे सेंटेंसेस हैं जिसमें बच्चे बहुत कंफ्यूज होते हैं। इवन ये जो क्वेश्चंस मैं बताने वाली हूँ ये आपके सी टेट वगैरह में भी पूछे जाते हैं, तो ध्यान से पढ़िएगा इनको, ठीक है। ये है इम्परेटिव सेंटेंसेस। इम्परेटिव सेंटेंस क्या होते हैं, जब हम किसी को कमांड देते हैं या रिक्वेस्ट करते हैं, एडवाइस करते हैं, ऑर्डर करते हैं, तो ये कभी-कभी दो तरीके से बन सकते हैं, ठीक है। लेट करके भी बन सकते हैं या you are ordered, you are requested करके भी बन सकते हैं। देखिए, तो पहले तो मैंने लेट वाला भी आपको एक एग्जाम्पल दिया है कि इनका रूल ये है। सो क्लोज द विंडो, इसको हमने स्टार्ट किया, तो पहले हमने लेट लगा दिया, फिर हमने अपना जो हमारा आ, पीछे ऑब्जेक्ट है, देखो यहाँ पर इम्परेटिव सेंटेंस में आपने पढ़ा होगा कि यू हिडन होता है, ठीक है। तो यहाँ कहने का मतलब है यू क्लोज द विंडो, ठीक है। तो यू हिडन है तो द क्लोज हमारा ऑब्जेक्ट हुआ, यू हुआ हिडन, तो हम द विंडो आगे रख देंगे। So let the window be closed. हमेशा ये चीज़ याद रखना कि इम्परेटिव सेंटेंस में यू जो होता है वो हिडन होता है। सो, हमने हिडन वाली चीज़ को सब्जेक्ट माना और जो पीछे दिया है उसको ऑब्जेक्ट मान के आगे लिखा। नेवर टेल अ लाई, अब अ लाई हमारा क्या हो गया, सब्जेक्ट हो गया passive voice का। तो let a lie never be told, ठीक है। टेल को हमने सेकंड फॉर्म लगाया, थर्ड फॉर्म लगाया सॉरी, और इस तरह बना दिया। स्टैंड अप इमीडिएटली, अब देखो मैंने ये अलग तरीके से बनाया है। You are ordered to stand up immediately, तो इस तरीके से दो तरीके से भी बन सकते हैं। Never tell a lie, you are advise to, ऐसे करके आप कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से सेंटेंसेस दो तरीके से बन जाते हैं, लेट करके भी और यू आर ऑर्डर्ड करके भी, you are suggested, you are advise. तो कुछ और सेंटेंस हम देखते हैं। देखिए ये मैंने रिक्वेस्ट किया, काइंडली हेल्प मी, ठीक है। So you are requested to help me, आपको रिक्वेस्ट की जाती है मेरी हेल्प करने की, ठीक है। सो वर्क हार्ड, ये आपका होमवर्क है, सिर्फ ये सेंटेंस ये मैं थोड़ा सा बता देती हूँ क्योंकि ये लेट करके ही, तो ये लेट करके ये passive voice नहीं है, ये Active voice ही है क्योंकि हमने यहाँ पर बी नहीं लगाया है। तो क्या हो जाएगा, ये लेट से ही स्टार्ट होगा, let this work be done by mister Gupta, ये इस तरीके से बनेगा, ठीक है। Let this work आगे आ जाएगा, be done by mister Gupta, ऐसे बन जाएगा ये सेंटेंस। लेकिन ये आप मुझे करके कमेंट बॉक्स में भेजेंगे, I think ये बहुत ईजी होगा आपके लिए अगर आपको अच्छे से समझ में आया होगा तो। Now next है मॉडल। मॉडल जो वर्ब होते हैं इनसे कैसे passive voice बनाया जाए, ठीक है। तो इसमें जो ऑक्सिलरी वर्ब हुआ मतलब can, could, may, might, बहुत ईजी होते हैं ये, बस आपको समझना है। तो सेम वही तरीका होता है जो पुराना वाला है passive voice का, वही होता है, बस इसमें बी लग जाता है in third form of the verb. So वैसे Active में कैन के साथ में फर्स्ट फॉर्म आएगी, लेकिन जब passive बनाओगे तो थर्ड फॉर्म आएगी और बी आएगा। जैसे फर्स्ट सेंटेंस देखते हैं हम, I can lift this box. So this box वही same rule, subject object, object subject change हो जाएगा। This box can के साथ मैंने क्या लगा दिया, be, can be lifted by me. You should discuss the plan with me, you should discuss the plan with me, the plan should be discussed with me by him, with me by, sorry by him नहीं आना चाहिए यहाँ पर, बाय you होना चाहिए यहाँ पर, है ना। तो ये बाई मिस्टेक हो गया है, करेक्ट कर लीजिएगा, बाय you हो जाएगा यहाँ पर, हिम नहीं होगा यहाँ पर, ये गलत हो गया है by mistake. So the plan should be discussed with me by you, ठीक है। She might suffer a great loss, अब अ ग्रेट लॉस आगे आ जाएगा, अ ग्रेट लॉस माइट, you यहाँ माइट लगा तो ये, ये काफ़ी ईजी होते हैं, माइट बी सफर्ड, लेकिन याद रखना third form of the verb जरूर लगाना, बाय हर। अब होता क्या है, जरा सा ये गायब कर देते हो, पूरी passive voice गलत हो जाता है आपका। तो बहुत ज़रूरी है सारी चीज़ें प्रॉपरली समझना, ठीक है। सो अभी आगे कंटिन्यू करते हैं। हाँ, अब आता है इन्फिनेटिव वर्ब जो होता है उनको कैसे बनाएं, सेम चीज़ हम बी लगा देते हैं, सेम रूल वही फॉलो करेंगे, बस हम बी लगा देंगे। जैसे कि there is no house to let, so there is no house to be let, मतलब किराए के देने के लिए कोई भी हाउस यहाँ पर नहीं है, तो ये चीज़ याद रखेंगे। वुमेन लाइक मैन टू, अच्छा एक चीज़ और मैं बता दूँ, हमेशा एक चीज़ याद रखना, जब भी सेंटेंस को passive voice में बताना बनाना, एक चीज़ याद रखना कि उसका सेंस चेंज नहीं होना चाहिए, बस कहने का तरीका चेंज है। जैसे कि यहाँ पर कोई घर किराए के लिए नहीं है, यहाँ पर कोई घर किराए पर देने जाने के लिए नहीं है, ये passive voice हो गया, ठीक है। Women like man to flatter them, women चाहती हैं कि मैन उनको फ्लैटर करें, and women like to be flattered, और वुमेन चाहती हैं फ्लैटर किया जाना बाय मैन, मैन के द्वारा। बात एक ही है लेकिन दो तरीके से घुमा के कही, ठीक है। तो आप देखोगे टू बी फ्लैटर्ड करके और थोड़ा सा चेंज किया है, तो ये सेंस समझना होगा आपको बच्चों, ठीक है।
You have to remove your books, आपको अपनी बुक्स रिमूव करनी है। सो, क्या होगा, your so you have to remove your books में क्या करोगे आप लोग, फिर वही कि योर बुक्स जो है वो सबसे पहले आ जाएगा, हैव टू के साथ में सिर्फ बी आ जाएगा, यहाँ पर ध्यान देना। Then have to be remove, third form of the verb, यहाँ पे फर्स्ट फॉर्म था, यहाँ पर बी के साथ में थर्ड फॉर्म लग जाएगा बाय यू, ठीक है। आई होप इतना समझ आ रहा होगा आपको। अब कुछ सेंटेंसेस होते हैं जिनमें टू ऑब्जेक्ट्स होते हैं, एक होता है डायरेक्ट, एक होता है इनडायरेक्ट। तो पहले जान लो डायरेक्ट और इनडायरेक्ट क्या होता है। तो दो तरीके से भी कुछ passive voice बनते हैं, जैसे कि he teaches us English, he teaches के बाद में अस भी है जो ऑब्जेक्ट है, हिस्ट्री भी है जो ऑब्जेक्ट है, ठीक है। So he teaches us English, तो अस जो है वो डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है, हिस्ट्री जो है वो इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट है। तो ये दो तरीके से बन जाएगा। कैसे बन जाएगा, अस से भी और हिस्ट्री से भी। तो मैंने देखो दोनों तरीके के एग्जाम्पल दी हैं। अस को जब हम आगे लाते हैं तो क्या बन जाता है, वी। वी आर, क्योंकि टीचर्स है, टीचर्स है तो प्रेजेंट टेंस है, प्रेजेंट टेंस है तो इसके अकॉर्डिंग इज एम आर लगेगा। तो वी के साथ में आर लग गया। Taught history, third form of the verb, then history subject by him. अब हम हिस्ट्री से भी बनाएंगे, हिस्ट्री इज टॉट, और देखो मीनिंग भी दोनों के मैं समझाऊंगी कैसे निकल रहे हैं। History is taught to us by him, history हमको पढ़ाई जाती है उसके द्वारा, तो हिस्ट्री, ठीक है, इज टॉट टू अस, हमें पढ़ाई जाती है, ठीक है, बाय हिम, उसके द्वारा। तो हिस्ट्री के अकॉर्डिंग इज लगा, third form of the verb, to us लग गया, टू अस मत भूलना लगाना। ऐसे ही सेकंड वाला ये जो है सेंटेंस, ये देखिए, she has given me a message, me और अ मैसेज दो ऑब्जेक्ट है। ऑब्जेक्ट ध्यान रखना क्या होते हैं, जो या तो नाउन होगा ऑब्जेक्ट या फिर प्रोनाउन होता है ऑब्जेक्ट, इसके अलावा नहीं होता है ऑब्जेक्ट, ठीक है। तो मी भी नाउन, मी प्रोनाउन है और अ मैसेज इज नाउन। तो अब हम मी से और अ मैसेज से दोनों से बना सकते हैं। देखो मैंने दिया हुआ है अ मैसेज, अब हैज़ दिया है तो बीन लग जाएगा। अ मैसेज, अगर मैसेजेस होते तो क्या लग जाता, हैव लग जाता, ठीक है। So a message, a message has been given to me by her, ठीक है, टू मी लग गया, मुझे दिया। अब हम मी से जब बनाएंगे तो मी को चेंज किस में करेंगे, आई में। I have been given a message by her. मैंने यहाँ पर एक सेंटेंस दिया हुआ है नीचे, ये लाइक एंड सब्सक्राइब की वजह से नहीं दे, अ, दिखाई दे रहा है शायद प्रॉपर, तो मैं इसके लिए क्या करती हूँ आपको बता देती हूँ लिखा क्या, लिखा क्या है, और आप इसका जो है कमेंट बॉक्स में बना के ज़रूर देना, ये ज़रूर करना, ठीक है। I shall give her ten rupees, ये लिखा हुआ है I shall give her ten rupees, ठीक है। तो ये आपको बनाना है इसका खुद से दो त-, जैसे मैंने दो बताए हैं तरीके, इन दो तरीकों से आपको बनाना है, ठीक है। नेक्स्ट कुछ होते हैं प्रेपोजिशनल सेंटेंसेस, जिसमें क्या होता है प्रेपोजिशंस हटते नहीं हैं, आप कंफ्यूज हो जाते हो कभी कभी कि ये टू क्यों लगाया, टू के साथ में बाय आएगा नहीं आएगा। तो ये होते हैं प्रपोजिशनल, इनको लिखा ही ऐसे ही जाता है। जैसे I am listening to you, listen to me, आपने देखा लिसन के साथ में अक्सर टू ही आता है, मतलब टू ही आता है एक्चुअली। तो यू आर, I am लगा है, यू आर क्योंकि प्रेजेंट कॉन्टीन्यूअस है तो बीइंग लग जाएगा, you are listened to by me, तो ये टू साथ में ही आए, ये होते हैं prepositional sentences. We will object to my proposal, she will object to my proposal, ये आप खुद करो, ठीक है। हो सके तो कमेंट बॉक्स में डाल दो, वरना अपनी कॉपी में तो ज़रूर ही लिखो, ठीक है, क्योंकि माई प्रपोजल से स्टार्ट होगा, ऑब्जेक्ट टू सेम के सेम रहेगा। विल के साथ में क्या लग जाता है उसके अकॉर्डिंग लग जाएगा और ऑब्जेक्ट का क्या बन जाएगा, थर्ड फॉर्म लग जाएगा, ठीक है। तो ये आप खुद कर सकते हो, आई होप सो। फिर भी अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो you can, uh, write in comment box and I will definitely do something, I will answer you everything. So इसके बाद में आता है बाय। कहीं कहीं पर बाय नहीं दिया होता, इसके बहुत सारे रीजंस हैं। क्यों? क्योंकि कुछ चीज़ें अंडरस्टूड होती हैं, जैसे students are taught, students are taught, अब पढ़ाए जा रहे हैं, स्टूडेंट्स आर टॉट हिस्ट्री, अब हिस्ट्री पढ़ाया जा रहा है, बाय नहीं लिखा तो बाय कौन होगा, स्टूडेंट को पढ़ा रहे हैं तो वो टीचर ही होगा, ठीक है। अ थीफ इज कॉट या थीफ, अ थीफ वॉज कॉट, ठीक है, अ थीफ वॉज कॉट, इतना ही लिखा, बच्चे परेशान कि मैम बाई तो दिया ही नहीं है, आपको पैसे पहचाने के पैसिव है, तो वॉज के साथ में third form of the verb आई है, इसलिए हम पहचान जाएँगे कि ये पैसिव है। तो बाई इसलिए नहीं लिखा है क्योंकि बाई अंडरस्टूड है कि किसी ने, मतलब वो पुलिस ने चुराया, पुलिस ने सॉरी अरेस्ट किया होगा, किसी और ने अरेस्ट नहीं किया होगा, ठीक है। अब ऐसे ही यहाँ पर देख लेते हैं कुछ sentence. Her death shocked me, कहाँ पर बाई को तो कुछ वर्ड्स भी होते हैं, कुछ थोड़ी अपनी थिंकिंग लगाना, और एक मैं एक, एक आइडिया बताती हूँ आपको कैसे पहचानोगे कि बाई नहीं लगेगा। एक तो इन सेंटेंसेस में बाई नहीं लगता है जो नेचुरल होते हैं। तो अगर मानो ये आ जाए कि अ थीफ वॉज कॉट, ठीक है, तो आप क्या लिखोगे? अगर कहा जाए कि पैसिव को Active में बनाओ तो आप कैसे बनाओगे? किसने पकड़ा होगा? पुलिस ने, ठीक है, पुलिस कॉट अ थीफ या द थीफ, जो भी आपके सेंटेंस में है, पुलिस कॉट द थीफ, ठीक है। तो पुलिस अंडरस्टूड है, तो ये आप अगर पुलिस लगाओगे तो फिर समवन नहीं आएगा, police sorry police arrested the thief, police he arrest करती है, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखना कि अगर फिर आपको अपना अपना सोचना होगा, थिंकिंग आपकी दिमाग क्या कहता है उसको सोचना होगा, ठीक है। हर डेथ शॉक्ड मी, अब ये इसके अलावा बाई कहाँ नहीं लगता है। हमेशा एक चीज़ याद रखना, जब कुछ नहीं हो रहा होगा, मतलब जब ये वर्ब ऐसी होगी जो नेचुरल अफेक्ट होगा, ठीक है, कुछ एक्टिविटी नहीं हो रही, जैसे आई लाइक यू, ठीक है, तो अब ये नहीं लिखा जाएगा you are liked by me, ठीक है, क्या लिखा जाएगा? You are liked to me, मतलब बाय नहीं आएगा, ये चीज़ याद रखना, ठीक है। So I was shocked at her, देखो शॉक के साथ में अब यहाँ पर कोई काम हो नहीं रहा है, लेकिन वो डेथ को देख करके नेचुरल हुआ कि वो शॉक्ड हो गया, ठीक है, तो एट इसलिए आ जाएगा, I was shocked at her death, तो इसलिए क्या हो जाएगा यहाँ पर बाय नहीं आएगा। दिस बॉटल कंटेन्स इंक, इस बॉटल में इंक है, so ink is contained by this bottle नहीं आएगा, कंटेन्ड इन दिस बॉटल, मतलब इस बॉटल में इंक है, कुछ एक्टिविटी नहीं हुई है, कुछ नहीं हुआ है, है नेचुरल है, बता रहे हैं उसमें। तो कुछ थोड़ा सा आपको ये चीज़ें याद रखनी पड़ेंगी। और बाकी मैं एक लिस्ट भी जो है भेजूँगी, अगर आप क्वेरीज आगे इंटरेस्टेड हो तो मैं एक लिस्ट भेज दूँगी कुछ वर्ड्स की नीचे, या कमेंट बॉक्स में लिख दूँगी कुछ वर्ड्स ऐसे जिनमें बाय आता ही नहीं है, उनके साथ में फिक्स्ड प्रेपोजिशंस यूज़ किए जाते हैं, ठीक है। तो आई होप बहुत अच्छे समझ में आया होगा आपको। फिर भी कोई डाउट्स हैं तो प्लीज़ कीप ऑन आस्किंग, पूछते रहो, क्योंकि जब तक पूछोगे नहीं मुझे नहीं पता होगा कि आपके डाउट्स क्या हैं। तो जब डाउट्स निकलते हैं तो एक तो मुझे खुद भी अच्छा लगता है, और जब बच्चे आंसर देते, रिप्लाई देते, तो ऑफकोर्स टीचर को बहुत अच्छा फील होता है। सो, एक और, आई होप टू विन. अच्छा, कुछ और सेंटेंसेस होते हैं अलग तरीके के, तो वो हम देख लेते हैं। आई होप टू विन, मैं, मुझे होप है मैं जीत जाऊंगी या जीत जाऊंगा जो भी है, तो it is hoped that I will win, ठीक है। Some someone has stolen my purse, तो देखो ये तो क्लियर बात है कि my purse has been stolen, यहाँ तक तो आप कर लोगे, इसमें बाई नहीं लगा है, इसीलिए बताने के लिए मैंने कि समवन है तो किसी ने चुराया होगा। अब यहाँ से अगर मानो ये आ जाए तो आप थीफ से भी शुरू करते हो और समवन से भी शुरू कर सकते हो कि someone has stolen my purse. अच्छा, डोंट इंसल्ट द वीक, इसका मुझे बना के बताओ कि डोंट इंसल्ट द वीक कैसे बनेगा, इसको, इसको बना करके मुझे बताओ अगर आपको समझ में आ गया है तो, एंड कमेंट बॉक्स में ज़रूर ज़रूर लिखना, ठीक है। सो आई होप अच्छे से समझ में आया है। मैंने पूरी कोशिश की है आपको बहुत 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 सारे ऐसे एग्जाम्पल ढूंढ ढूंढ के लिखने की जिसमें बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, ठीक है, क्योंकि एग्जाम्पल्स के थ्रू बच्चों को ज़्यादा समझ में आता है। कुछ चीज़ों के रूल्स नहीं होते, ये अंडरस्टैंडिंग होती है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको समझना है। सो आई होप मैं अपने जॉब में सेटिस पूरा जस्टिफाई किया है मैंने, आपको सेटिस्फाइड किया है मैंने। So thank you for watching my videos and like and share my videos. Thank you everyone, thank you so much. अगर कोई क्वेरी है तो मैसेज बॉक्स में लिख देंगे आप, ठीक है। Okay, thank you very much.